Hello my friends, welcome to comics my life channel. और आज हम आपके सामने लेके आ रहे हैं Diamond Comics में Shaktimaan की एक और कॉमिक्स Shaktimaan aur Shaitan Kilvish। इससे पहले ही हम Shaktimaan वन कॉमिक अपलोड कर चुके हैं। अगर वो कॉमिक्स आपने नहीं पढ़ी है तो हमारे चैनल में Shaktimaan Comics की प्लेलिस्ट में जाकर पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं शानदार कॉमिक्स को। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को भाई सब्सक्राइब करो। शैतान Shaktimaan aur Shaitan Kilvish, ये देख सकते हैं कवर पर Shaktimaan. Shaktimaan Bhishma international cult TV serial Shaktimaan पर आधारित। जे जे उर्फ काकोदर इस समय बहुत क्रोध में था। Shaktimaan, तूने मेरे दोस्त गिरगिट को मारा है, मैं तेरे टुकड़े टुकड़े कर डालूंगा। गुर्र। जे जे साहब सब्र से काम लीजिए। हम्म, ये सब्र ही है जो आज तक Shaktimaan को जीवित रखने का कारण है, वरना वह है क्या मेरे सामने, हमारे सामने। अब तक जे जे के रूप में सफ़ेद पोश बने रहना हमारी मजबूरी थी, जिसका फ़ायदा उठा रहा है Shaktimaan। देखो आज गिरगिट भी को भी मार दिया उसने, लेकिन ये महामहिम किल्विश के हुक्म के खिलाफ होगा। मत भूलिए कि उसका मकसद, उन्होंने आपको जिस मकसद के लिए उन्होंने आपको आज़ाद कराया है, आपको दुनिया में सफ़ेद पोश बनकर ही अंधेरा फैलाना है। लेकिन सफ़ेद पोश रहकर हम Shaktimaan को कैसे मार सकते हैं? बल्कि उसने हमें ही मार डाला और हमारे एक दोस्त को आखिर कब तक चलेगा उसके हाथों शिकस्त खाने का सिलसिला। नहीं माया नहीं, हमें महामहिम को से मशवरा कर लेना चाहिए। अब नहीं जा सकता मैं उसके सामने अपना शर्मसार चेहरा लेके। कितनी बार हासिल हुई उसकी मदद, मगर हाथ लगी सिर्फ हार। गिरगिट की मौत कितनी बड़ी शिकस्त है हमारे लिए। तभी आहा, क्योंकि गिरने वाला कोई और नहीं गिरगिट था जो अगले ही क्षण बन गया माथुर। तुम, तुम जिंदा हो? हाँ। आहा, तो क्या तुम Shaktimaan को पीठ दिखाकर भाग आए थे? नहीं जे जे साहब नहीं, मैं तो आखिरी सांस तक लड़ना चाहता था, लेकिन Shaktimaan ने मेरी मायावी जीभ तोड़कर मुझे शक्तिहीन कर दिया। उसे शायद उम्मीद नहीं थी कि मैं वहां से वापस लौट आऊंगा। ओहो, जबकि वो चाहता था वो तुम्हें मार भी सकता था। हाँ, लेकिन जाने क्यों नहीं मारा। कमाल है, लेकिन हमें हर कीमत पर Shaktimaan को मारना है, इसलिए एक बार आपको तमराज के लिए उससे मिलना ही पड़ेगा। हम्म, और तुम्हें मिलना पड़ेगा Shaktimaan से, क्योंकि तुम्हें पता लगानी है उसकी शक्तियाँ कि वह क्या-क्या कर सकता है। हम सबको सवालों का जवाब, सबूत चाहिए, हमें अपने पाठकों को देना है। लेकिन सर, उसने जो किया है वह सबके सामने किया है, उसका एक एक एक्शन लोगों ने खुद देखा है। जी हाँ, हाँ जी, Shaktimaan भैया ने कपाला को परा, कैसे पराजित किया सभी ने देखा। हाँ, मगर मैंने उसके हर एक्शन को डिस्क्राइब करना होगा, उसकी शक्तियों का लेखा जोखा तैयार करना होगा।
लेकिन उसके लिए सारे काम छोड़कर Shaktimaan के पीछे लगना होगा। जी हाँ, अब तक आप Shaktimaan के दर्शन न कर लें तब तक आप जल पान भोजन नहीं करेंगी, है ना देवी जी? शट अप। गीता, गंगाधर, तुम दोनों ही लग जाओ उसके पीछे। लेख का शीर्षक होगा Shaktimaan की शक्तियाँ। गीता ऑफिस से बाहर, Shaktimaan को ढूंढने के लिए ये किसी मुसीबत में ना फंस जाए, मुझे इसके पीछे रहना चाहिए। मुझे हर हाल में Shaktimaan को ढूंढना होगा। उसके लिए मुझे जाना होगा अपराधी प्रवृत्ति के लोगों के इलाकों में, क्योंकि जहाँ अपराध घटता है वहाँ जरूर आता है Shaktimaan. उस्ताद देखो, अपने इलाके में शरीफ सी लड़की, वो भी अकेली, लगता है इसके पास है, लगता है इसे इस इलाके के बारे में पता नहीं है। खैर आज पता चल जाएगा। दोनों गुंडों ने घेर लिया गीता जी को। ए बेबी, भरी जवानी में मरना चाह नहीं चाहती तो अपना बैग व सोने की चैन हमारे हवाले कर दे, वरना नहीं। वही हुआ जिसका मुझे डर था। तो फिर तू मर ले। गीता तेज रफ्तार से जा रही गाड़ी के नीचे आने वाली थी, मगर उसी सेकंड के सौवें हिस्से से पहले ही आ गया Shaktimaan. वो वापस आ रहे हैं उस्ताद, मेरी मान लो तो भाग लो यहाँ से, ये बंदा खतरनाक लगता है। मंगा उस्ताद कभी पीठ नहीं दिखाता, डर मत, मैं इसे देखता हूँ। Shaktimaan ने उतरते ही मंगा उस्ताद के चमड़े चमचे को थोबड़ा बिगाड़ दिया। आ मरवा दिया, हाय मर्दानगी के नाम पर कलंक हो तुम। अबलाओं को तो चाकू दिखाते हो और मर्दों को पीठ। पीठ दिखाने वाले हो मैं मंगा की गिनती मत कर, क्योंकि मंगा उस्ताद अपने दुश्मन को बकरे की तरह हलाल कर डालता है। काश तुम इंसानों को हलाल करने की बजाय हलाल रोटी कमाने की सोचते तो तुम इज्जत के साथ वो रोटी चैन से खा लेते। पर अफसोस, जो रास्ता तुमने चुना है वो सरासर बर्बादी की तरफ ले जाने वाला है। गीता, इन बेहोशों को पुलिस के हवाले कर देना। जाना नहीं Shaktimaan, मैं तुम्हें ढूंढ रही थी। मैं तुम्हारी शक्तियों के बारे में जानना चाहती हूँ, प्लीज़ बताओ ना Shaktimaan. फिलहाल ये जान लो कि मुझसे पहले कोई और ऐसा काम, कोई ऐसा काम ना किया करो जिससे तुम्हारी जान खतरा हो। अगर मैं नहीं आया तो क्या होगा? नहीं Shaktimaan, उफ रोको। शहर के भीड़ भाड़ इलाके में हो रहा था ये हंगामा। बचाओ, गुंडे मेरे बच्चे को लेकर भाग रहे हैं, कोई बचाओ। मम्मी। एक आम आदमी के बच्चे को उठाने का ना जाने क्यों कर रहे थे गुंडे इतना दुस्साहस, ये जानने के बावजूद कि इस इलाके में हर वक्त तैनाती रहती है, तैनात रहती है पुलिस। डोंट मूव, हथियार फेंक दो, तुम बचकर नहीं जा सकते। हम तो बचकर ही जाएंगे दरोगा, पर तू अपनी ज़िंदगी बचा सकता है तो बचा ले। गोली चलाने से जैसे ही ट्रिगर दबाया, Shaktimaan आ पहुंचा। Shaktimaan के रहते तुम किसी की ज़िंदगी से यूं खिलवाड़ नहीं कर सकते, बेरहम कातिलों। Shaktimaan, अगर Shaktimaan बेरहमी पर उतर आया तो कोई नहीं बचा सकता तुम्हें। ये रही तुम्हारी गोलियां। मम्मी, मेरा बेटा।
गोलियाँ तेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाई Shaktimaan, लेकिन ये बम तेरी धज्जियाँ उड़ा देंगे। धज्जियाँ तो तुम्हारे नापाक इरादों के उड़ेंगे। शायद Shaktimaan के बारे में तुम पूरी तरह से नहीं जानते, वरना तुम ये नाकाम कोशिशें कभी नहीं करते। धाड़! गुंडे मैदान छोड़कर भाग लिए। भागो, ये तो बहुत मारता है। मारता तो मैं तुम्हें इसलिए हूँ कि मेरी एक्सरसाइज भी हो जाती है, वरना मैं चाहूँ तो तुम्हें पुलिस स्टेशन पहुँचा दूँ, पर मैं तुम जैसे टुच्चे मुच्चे गुंडों पर उन्हें व्यर्थ नहीं करना चाहता। आहा, ओहो, धाड़। और फिर वाह, एक हल्के से घूंसे में बेहोश हो गया वो गुंडा। एक को तो ऐसे उठा लिया जैसे आदमी नहीं, फूस से भरा पुतला उठा रखा है। बेताल को बताऊँगी तो पता नहीं विश्वास करेगा या नहीं। और कुछ ही देर में तीनों गुंडे परास्त नजर आते। इन्हें गिरफ्तार कर लो। धन्यवाद Shaktimaan, तुमने मेरी जान बचाई। फिर Shaktimaan वहाँ से चला गया, और क्योंकि वो ऐसे काम अपनी तारीफ सुनने के लिए नहीं करता, बल्कि ऐसे काम करना वो अपना फ़र्ज समझता है। बला की फुर्ती है उसमें, गजब की ताकत। ओह, फिर Shaktimaan, जब से आई हो Shaktimaan की बातें की जा रही हो। तुम देखते तो तुम भी यही कहते, he is great. Oh shut up, ऐसी कोई बात नहीं है। मुझे क्या मालूम क्या बात है। शेर सुनो। गोलियों को तो उससे हाथ से ही पकड़ लिया, पर आज मैंने ऐसे पहला करिश्मा देखा है, पहली बार, और पहली बार देखते ही फ्लैट हो गई। क्यों? ओह शट अप, ऐसी कोई बात नहीं है। तो मुझे क्या मालूम क्या बात है। शेर सुनो। तुम मर मिटी हो जिस पे पहली मुलाकात में, दोबारा मिली तो पहुंचा देगा तुम्हें वो सीधा हवालात में। वाह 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 वाह। कहान, ऐसी कोई बात नहीं है। तो तुमने उससे अपने बिजनेस की कोई बात की या नहीं? बात करती हुई तो कैसे एकदम से गायब हो गया वो। जब वो सामने आएगा तो तुम सामने आया तो तुम खो गई, अब तुम्हें होश आया तो वो गायब हो गया। ऐसे हमारा काम कैसे चलेगा? उसका तरीका मुझे पता चल गया है। वो हमेशा लोगों की मदद करने के लिए आता है, तभी वो किसी की मदद करने आएगा। हम उससे बिजनेस की बात कर लेंगे, लेकिन उसके लिए तुम्हें उसके घर जाना होगा जहाँ कोई मुसीबत में हो। कहीं उसके चक्कर में तुम भी कोई मुसीबत फंस गई तो? तो क्या हुआ? उसके लिए I mean Shaktimaan से बात करने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ। गई काम से। अब चौबीस कलांक, चौबीस क्लांक ये यही कहती रहेगी। हाय Shaktimaan, हाय Shaktimaan. कहीं Shaktimaan के चाहने वालों के मुंह से उसके लिए दुआ और प्यार भरी आहें निकल रही थीं, तो कहीं उसके दुश्मनों के लिए दुश्मन उसके लिए जहर उगल रहे थे। Shaktimaan की मौत से पहले उसकी शक्तियाँ जाननी होगी, तमराज का भी यही कहना है। और कमज़ोरी जानने के बाद उसके उसे मारना भारी बात नहीं। आओ अब आंकते हैं उसकी शक्तियाँ। बच्चे को तो उसने बचा लिया, पहले शक्त इम्तिहान में दोनों ही सफल हुए, वो भी हम भी। जेजे ने एक बटन दबाया और स्क्रीन पर दिखाई दी बर्फीली पहाड़ियाँ। अब बारी है इसके दूसरे इम्तिहान की। देखना यह है कि यहाँ से सैकड़ों मील दूर ही दूर हो रहे हादसों का Shaktimaan को पता चलता है या नहीं। ज़बरदस्त धमाके के साथ शहीद हो गई वो पहाड़ी और शहीद हो गए पहाड़ी के आसपास के नागरिक भी। और अब बारी थी वहाँ बचे लोगों की। बचाओ, ओह नो, उफ नहीं। लेकिन उससे पहले कि बर्फ़ के टुकड़े किसी की मौत का कारण बन पाते, Shaktimaan पहुंच गया वहाँ। Very good, good, very good, देखें क्या करता है। ऐसे में Shaktimaan को क्या करना था ये वो बखूबी जानता था। उसकी एक तेज फूंक से बर्फ़ के लुढ़कते टुकड़े वहीं जम गए, लेकिन खतरा भी टला नहीं था, क्योंकि एक बड़ी चट्टान गिरने लगी। न जाने कितनों का मलीदा बन बना देती वो, परंतु Shaktimaan की मौजूदगी में यह संभव नहीं था। ज़बरदस्त ताकत के साथ उसके पास मौजूद था बहुत बड़ा कलेजा भी, जो शायद खौफ के नाम, खौफ नाम के किसी शब्द से वाकिफ ना था, और शायद वाकिफ ना था उस शब्द से शैतान जेजे उर्फ काकोदर से भी। तभी तो Shaktimaan का इतना जलवा देखने के बाद वो भी लेना चाहता था उसका तीसरा इम्तिहान। और वो शख्स जिसे अब अपनी ज़िंदगी के हर इम्तिहान में कामयाबी हासिल की थी, जिसकी वजह से उसकी ताकत, बुलंद हौसले और मजलूम दुआएं, जिसका वो वाकई में हकदार है, हमारी जान बचाने के लिए वो अपनी जान की परवाह नहीं करता। ये इसी वजह से आज दुनिया भर के में बुढ़े बच्चे सभी इसे दिलो जान से चाहते हैं। Shaktimaan के कारनामे देखकर उसकी प्रशंसा सिर्फ उसके चाहने वाले, उसके दीवाने ही नहीं बल्कि उसकी मौत चाहने वाले भी को भी को भी करनी पड़ी। मार्वलस। अब देखें Shaktimaan हिमाचल के पहाड़ों से कर्नाटक के जंगलों तक कितने समय पहुंचता है। रिमोट का बटन दबाते ही ज़बरदस्त धमाके के साथ पूरे जंगल में भीषण आग लग गई। न जाने कितने मजदूर मारे गए। हा हा हा। और वहाँ आग Shaktimaan की जुनून भरी आंखों से छिपी नहीं रह सकी और Shaktimaan को दिखाने के दिखने के बाद भला वो आग कैसे बची रह सकती थी, क्योंकि उसकी आंखों से निकली किरणों ने बर्फ़ को चट्टान को तेज़ी से पिला दिया, पिघलना शुरू कर दिया और आग तेज़ी से बुझने लगी। उफ जेजे साहब, इसे कहते पता लगा यहाँ आग लगी है। उसने बड़ा ताज्जुब यह है कि पलक झपकते हुए यहाँ कैसे पहुँच गया जेजे साहब। यही तो जानने के लिए मैंने किया ये सब। देखो उसने सारी आग बुझा दी। खैर इस बार मैं ब्लास्ट करूँगा ऊंचे आग उड़ते आकाश में विमान में, जिसमें मौजूद है तीन सौ व्यक्ति, जो बम ब्लास्ट के बाद होना ही था।
क्रैश। गॉड हेल्प मी उफ, एयरप्लेन क्रैश हो रहा है, ओ नो, बचाओ, बचाने आ गया था Shaktimaan. ये यहाँ भी पहुँच गया, कोई मानव ऐसा काम नहीं कर सकता। नहीं माया है मानव, पर अमानवीय शक्तियों का मालिक। इंडियन एयरलाइन, जो अब तक हमारे हर इम्तिहान में कामयाब रहा, और अब इसके लिए एक और इम्तिहान बचा है। इस बार आएगा समुद्री तूफान। समुद्री तूफान, ये कैसे मुमकिन है? बहुत आसानी से, मेरे एक बटन दबाते ही समुद्र में छुपा हमारा रेडियो सेंटर ऐसी ज़बरदस्त तरंगें छोड़ेगा कि समुद्र में हलचल मच जाएगी। लहरें चौगुने वेग से शहर पर छा जाएंगी, फिर सारे समुद्र पर छा जाएंगी और साथ ही खत्म हो जाएगा Shaktimaan. इतनी बड़ी तबाही, मजा आ जाएगा। मेरी नज़रें ऐसी दिलकश नज़ारे देखने के लिए बेताब हैं। ये बात है तो ये लो। बटन दबाते ही समुद्र स्क्रीन पर नजर आने लगा। हाँ हाँ, ये दबाया मैंने बटन और ये उठा समुद्र में तूफान। और हर बार की तरह Shaktimaan भी वहाँ पहुँचा। जे जे साहब, देखते हैं यहाँ क्या होता है, क्या करता है ये। Shaktimaan घूमा और समुद्र में समा गया। समुद्र लहर तेजी से बैठने लगी और इसके साथ साथ दिल बैठा जा रहा था माया व माथुर का। उफ जेजे साहब, हमारा ये दाव भी नाकाम हो गया। मेरा मकसद उसकी शक्तियों को परखना था। अगर इसमें वो मारा जाता तो सारा खेल ही खत्म था। उसे ख़त्म करने के लिए दूसरा तरीका अपनाना पड़ेगा। क्या मतलब? जहर, काकोदर का जहर। ऐसा घातक जहर काकोदर का कि कहीं भी फूंक दे तो जहर ही जहर फैल जाए। वही जहर उस Shaktimaan की मौत बनेगा। काकोदर अपने असली रूप में आ जाता है। देखना चाहते हो काकोदर के विष का विनाश? देखो, काकोदर के फूंक मारते ही पौधे का जो हाल हुआ वो सबके सामने था। पौधे का ये हर्ष जो सिर्फ उसकी एक हल्की जहरीली फुंकार से हुआ था, लेकिन जो जहर काकोदर ने अपने मुंह से उगला उससे क्या होगा? इस जहर का सौवां हिस्सा भी हजारों जिंदगियों के दिल की धड़कन बंद कर सकता है। Shaktimaan इस जहर से बच नहीं सकता। काकोदार वापस जेजे के रूप में आया और जहर का गिलास माथुर शीशी में बंद करता है। जेजे साहब, ये जहर Shaktimaan के होठों तक पहुंचेगा कैसे? इसका तरीका तुम्हें सोचना है माथुर। ये जहर तुम्हें Shaktimaan के खून में उतारना होगा। बहुत कुछ सोचकर माथुर की आंखों में शैतानी चमक आ गई। जेजे साहब, समझ लीजिए Shaktimaan ने ये जहर पी लिया। फैन क्लब का उद्घाटन, जहां आने वाला है Shaktimaan. क्या सचमुच अप्पू तुम्हें पक्का मालूम है कि Shaktimaan यहाँ आएगा? हंड्रेड परसेंट। मैंने Shaktimaan से वादा लिया था कि फैंस क्लब की ओपनिंग में वो ज़रूर आएगा, और अगर वो नहीं आया तो? अरे Shaktimaan ने अप्पू से कहा है तो वो आएगा, ज़रूर आएगा। जल्दी सारे हॉल को सजाने में मेरी मदद करो। रुको, मैं केक अंदर रख देता हूँ।
मोटू ने अंदर जाकर केक रख दिया और बाहर खड़ा एक साया नजरें गड़ाया था। मोटू के वहां से जाते ही दीवार को पार करके अंदर गया वह शख्स जिसके चेहरे पर खिली थी कुटिल मुस्कान। निसंदेह जो माथुर उर्फ क्रिकेट था और उसके कोई शक नहीं था कि वो चाहता है केक में जहर मिलाना। हा हा, किसी को भनक तक नहीं लग पाएगी कि दूसरी तरफ से बंद कमरे में रखे केक में ऐसा घातक जहर मिल गया था जो Shaktimaan को इस दुनिया से विदा कर देगा। हा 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 हा, जिसका एक टुकड़ा Shaktimaan के अंदर गया तो समझो उसकी आत्मा बाहर। बाहर तो कुछ और ही घटने वाला था। वाह क्या पीस है साला, क्या याद रखेगा। उल्का के एरिया में गाड़ी खड़ी की थी। वह पट्टा खुला छोड़ गया, शायद आसपास ही होगा इसका मालिक। तभी उसकी जूतों की आवाज़ सुनाई दी, अरे वह आ रहा है। उल्का तुरंत ही पिछले सीट के नीचे छिप गई। जेरे साहब सुनकर खुश होंगे। फंस गई ना उल्का the great, अब पता नहीं ये गाड़ी कहाँ जाकर रुकेगी। काफ़ी देर चलने के बाद गाड़ी जेरे के घर पे पहुंची, रुक गई, पर कहाँ? माथुर के उतरते ही, अरे वाह, ये तो माथुर, ये तो मे, ये तो मेयर हाउस लगता है, यहाँ तो बड़ा हाथ मारा जा सकता है। देखूँ तो कैसे सजाया है मेयर ने अपना घर। लंबा हाथ मारने के चक्कर में उल्का जैसी अंदर घुसी, खिड़की से आती आवाज़ सुनकर उसके पैर तले ज़मीन खिसक गई। जी हाँ जेरे साहब, वो केक जो उस बच्चे ने स्पेशली Shaktimaan के लिए बनाया है, उस केक में मैंने जहर मिला दिया है। बस एक भी टुकड़ा Shaktimaan के मुंह तक पहुंचा तो Shaktimaan वहां पहुंच जाएगा जहां से कोई वापस नहीं आता। ओह नहीं, बेवकूफ़ हो तुम, अगर वो केक पहले किसी बच्चे ने खा लिया तो? हाँ, Shaktimaan तुरंत समझ जाएगा केक में जहर है। लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि वो केक Shaktimaan से पहले कोई नहीं चखेगा और Shaktimaan के ख़त्म होने से बाद सारे के सारे बच्चे ख़त्म हो जाए तो हमें क्या फ़र्क पड़ता है। ओह गॉड, ओह गॉड, ये खबर मुझे फ़ौरन Shaktimaan तक पहुंचानी होगी, वरना इस बात की कल्पना करते हुए उल्का कांप रही थी। वही बात हकीकत में पूरा होने वाली थी क्योंकि फैन क्लब पहुंच चुका था। Shaktimaan याहू याहू, Shaktimaan आ गया। Shaktimaan, तुम्हें पहले रिबन केक काटना होगा, फिर केक। पहले बताओ इस क्लब का उद्देश्य क्या है? कुछ नहीं, बस यूं ही, जस्ट फॉर फन। नहीं बच्चों, Shaktimaan ऐसे किसी फिजूल काम को पसंद नहीं जिनका कोई मकसद ना हो, जिनसे किसी का कोई फ़ायदा ना पहुंचता हो। तो तुम ही बताओ हमारे फ़ैन क्लब का मकसद क्या होना चाहिए? वही जो Shaktimaan का मकसद है, दूसरों की सेवा करना, मदद करना, उनकी जो लाचार बेसहारा हैं, कमज़ोर हैं। You mean scout volunteers? जी हाँ, अगर आप सब ये वादा करेंगे तो इस फ़ैन क्लब में सारे बच्चे मिलकर अच्छे अच्छे काम करेंगे, दूसरों की मदद करेंगे, तभी मैं इस फ़ैन क्लब का फ़ैन क्लब का उद्घाटन करूँगा। सभी बच्चे एक साथ बोले, हम वादा करते हैं। अब काटो रिबन व केक, क्यों नहीं?
चाकू दिखाकर छीन ली थी उल्का ने मेरी बाइक। बूहू, जितनी जल्दी हो सके मुझे फ़ैन क्लब पहुंचना है। We love Shaktimaan. Fan club में रिबन केक काटने के बाद Shaktimaan ने केक भी काट दिया और वहाँ सभी बच्चे खुशी से झूम रहे थे, तर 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 तर। और सड़क पर उल्का जूझ रही थी मौत से, क्योंकि उसे डर था कहीं मैं लेट ना हो जाऊं, कहीं Shaktimaan वो केक ना खा ले। खा लो Shaktimaan, पहले तुम्हें खाना होगा केक। अच्छा बाबा लाओ, पहले मैं ही खा लेता हूँ। Shaktimaan के बाद जैसे ही बच्चों ने केक खाया, कटे वृक्ष की तरह लुढ़क गए वो सब। आहा, उफ, अपू क्या हुआ तुम सबको? उफ उफ, नीला झाग, जहर, उफ नहीं, ओहो नो, मैं लेट हो गई। उफ, इन्हें फ़ौरन हॉस्पिटल पहुंचाना होगा। शहर में सबसे अच्छा सिटी हॉस्पिटल है, मैं ले जाता हूँ। इस समय Shaktimaan को कुछ भी बताने का मौका नहीं है, फिलहाल मुझे यहाँ से जाना चाहिए। अड्डे पर जहाँ मौजूद था बेताल हटेली, जो सारा माजरा सुनकर दंग रह गया। क्या ये क्या कह रही हो तुम? ये सच कह रही हूँ, मैंने खुद उस मेयर को अपने चमचे से बात करते हुए देखा था और देखा था कई मासूम बच्चों को तड़पते हुए। जे जे सफ़ेद पोश Shaktimaan को मारना चाहता हो? उफ, अब क्या करें? मुझे लगता है कि हमें फ़ौरन पुलिस को बताना चाहिए। पागल हो गई है क्या? क्या पुलिस को हमारी बात पर यकीन करेगी? हम ठहरे टुच्चे चोर उचक्के, हमारे कहने से पुलिस शहर के मेयर को कभी हाथ नहीं डालेगी। फिर एक ही रास्ता है, तू ये बात किस तरह से Shaktimaan तक पहुंचा दे, फिर वो खुद उस जे जे को बराबर कर देगा। You are right, अगर कुछ कर सकता है तो Shaktimaan ही कर सकता है। इस वक्त वो होगा सिटी हॉस्पिटल में, जहाँ Shaktimaan बहुत परेशान था। डॉक्टर बच गए, बच जाएंगे ये बच्चे? पता नहीं, ये फूड पॉइजनिंग नहीं है, इन्हें जहर दिया गया है और अब तक हमें यह नहीं पता चला कौन सा जहर है, इसलिए अब तक एंटीडोट इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। लेकिन हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि हम इसकी खोज कर सकें, क्योंकि ये बच्चे उन पर असर भी, क्योंकि ये बच्चे हैं उन पर असर भी जल्दी कर होता है। क्या तुम कुछ नहीं कर सकते Shaktimaan? मैं सिर्फ एक काम कर सकता हूँ, इनका जहर खुद अपने अंदर उतार लूँ। कहकर Shaktimaan ने गहरी सांस ली और नीला चमकीला धुआं बच्चों के मुंह से निकलकर उसके मुंह में समा गया। नीले पड़ रहे बच्चों का रंग तो ठीक होने लगा, लेकिन Shaktimaan नीला पड़ गया और अगले ही पल, आहा, अगर एक पल के लिए भी मेरा अपना दिमाग पर कंट्रोल ना रहा होता तो। ज़बरदस्त इच्छा शक्ति का स्वामी था Shaktimaan. नीले धुएं को के सफ़ेद होते ही Shaktimaan के जिस्म का नीलापन जाता रहा। आहा, और तभी बच्चों ने घेर लिया उसे। Shaktimaan, तुम सचमुच इंसान नहीं फरिश्ता हो। तुमने इसके लिए तुम अपनी ज़िंदगी ही दांव पर लगा दी। इसकी ज़िंदगी तो बच गई, पर अब यह Shaktimaan को तलाश है उस निहायत नीच इंसान की जिसने केक में जहर मिलाने का घिनौना काम किया है। ले, लेकिन समझ में नहीं आता कि उस हैवान ने ऐसा क्यों किया। आखिर कौन है वो दरिंदा?
तभी मैं जानती हूँ Shaktimaan ये जहर किसने मिलाया है। और एकांत में जाकर उल्का ने Shaktimaan को जेदे की सारी करतूत बता दी क्रमशः। तो दोस्तों, Shaktimaan की ये शानदार कॉमिक्स यहीं समाप्त होती है। ये कॉमिक्स आपको कैसी लगी हमें बताइएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम आया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी औसम कॉमिक्स के लिए। तो देखते रहिए कॉमिक्स माय लाइफ चैनल।